नमस्कार एवं जोहार दोस्तों, मैं योगेश कुमार आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल अपना क्लासरूम में स्वागत करता हूं। दोस्तों, अटकलें लगाई जा रही थी कि परीक्षा नहीं होगी 19 तारीख को, आ, सुप्रीमकोर्ट में कुछ डिसीजन आने वाले थे और सेवेंथ Jpsc को लेके या कंबाइंड Jpsc को लेके जो सोचा जा रहा था वैसा कुछ हुआ नहीं। और अभी तक जो न्यूज़ आ रहे हैं इसके अनुसार अगर आप देखेंगे तो आपके ये न्यूज़ हैं, सिर्फ एक नोटिस जारी की गई है झारखंड लोक सेवा आयोग को, और झारखंड लोक सेवा आयोग इस नोटिस का, का जवाब देंगे। और क्या है आज का हियरिंग में क्या-क्या हुआ इसके बारे में आज हम लोग देखते हैं। तो जैसा कि आप लोग एसएलपी नंबर को जानते ही हैं और एसएलपी नंबर आपका है 13860/2021। इसमें साफ लिखा हुआ है 13/9/2021 को honourable mister justice M R Shah और honourable mister justice A S Bopanna के द्वारा आज थोड़ा सुनवाई हुई, क्योंकि केस अभी भी देखा जा रहा है। यहाँ पर देखिए आपका लिखा हुआ है कि केस अभी भी जो है वो क्या है तो पेंडिंग में दिखा रहा है। और ये पेंडिंग के साथ साथ में आप देखेंगे ये जस्टिस दोनों ही, अ, महान जस्टिस जो जिनके अंडर में ये फैसला होने की थी और उन्हीं के फैसले के आधार पर आज जैसा देखा गया तो बहुत ज़्यादा कुछ निकल के नहीं आए। लेकिन एक चीज़ तो आप इसमें नोटिस कर सकते हैं कि इसमें क्या हुआ विशेष। विशेष ये हुआ कि आज का जो हियरिंग था, इस हियरिंग के तहत आपको एक डेट मिला जो कि 22/9/2021 का है, और साथ ही साथ एक रिटर्न, अ, दाखिल करने के लिए बोला गया है आपका माननीय सुप्रीमकोर्ट के द्वारा, जो 13/9/2021 के एवरेज में किसे, तो Jpsc को। तो Jpsc एक रिटर्न दाखिल करेंगे सुप्रीमकोर्ट में जल्द से जल्द, यानी कि एक दो दिनों के अंतर्गत। और ये जो रीना कुमारी वर्सेस, अ, Jpsc की जो, अ, केस चल रही है, इस केस का अगर, अ, मोटे तौर पर अगर समझा जाए तो यह केस अभी पेंडिंग है। और इस केस में जैसा हम लोग सोच रहे थे कि आज हो सकता है exam स्थगित हो जाए या exam स्थगित होने का आदेश सुप्रीमकोर्ट से मिल जाए, तो ऐसा कुछ नहीं हुआ और सुप्रीमकोर्ट से यह आदेश निर्गत नहीं हुआ। लेकिन हाँ, जो नोटिस दिया गया इस नोटिस में यह मेंशन किया गया है कि क्यों नहीं Jpsc पर अवमानना का, अ, केस हो और क्यों नहीं Jpsc को मतलब उस प्रकार की जो, अ, फ्री दिया गया है उसका दुरुपयोग क्यों नहीं कर रही है, ऐसा क्यों नहीं समझा जाए। और ऐसा देखें आप तो पूरे मामले को जिस प्रकार से हो रहे हैं इसके आधार पर अगर कहा जाए कि आज शाम तक यानी कि देर शाम तक ये खबर आ सकती है Jpsc के माध्यम से कि आपकी परीक्षा होगी या नहीं होगी।
इसके बावजूद भी अगर आपकी परीक्षाएं होती है तो और उसके बाद क्या होगी, ये भी हो सकता है कि आपकी परीक्षाएं 19 तारीख को हो जाए, लेकिन 19 तारीख को जो परीक्षा होगी इसके पश्चात हो सकता है कि सुप्रीमकोर्ट ऐसा डिसीजन दे दे कि इन लोगों का फिर से री exam लिया जाए या इन लोगों को अगर इनके पक्ष में फैसला आता है तो उन्हें री exam लिया जा सकता है या इन्हें फिर से बैकलॉग बहाली या फिर से फॉर्म निकाल के इनके लिए सीट सृजित करना पड़ सकता है। लेकिन कुल मिला के अगर देखेंगे तो अभी तक यह कंफर्म नहीं है कि आपकी परीक्षा 19 तारीख को नहीं होगी। अगर आधिकारिक वेबसाइट में Jpsc के द्वारा आज कुछ ऐसा न्यूज आता है शाम तक कि Jpsc अगर इसे स्थगित करे अपने अनुसार तो हो सकता है, अदरवाइज सुप्रीमकोर्ट के निर्णय में ऐसा कुछ नहीं है। सिर्फ यहाँ पर देखेंगे कि fresh for admission civil case list number list on date बाईस नौ दो हज़ार इक्कीस नोटिस रिटर्नेबल, एक नोटिस जारी किया गया है। अब इस नोटिस का जवाब Jpsc किस प्रकार से देते हैं या Jpsc पर निर्भर करता है। दोस्तों, आप लोगों को जिनके भी एडमिट कार्ड में जो भी त्रुटि थे वे लोग सुधार लीजिए, क्योंकि हो सकता है अगर 19 तारीख को यह exam हो जाए तो आप exam देने आपको जाना ही है और आप exam देंगे। लेकिन अगर इन द केस आज या कल में यह घोषणा हो जाती है कि ये परीक्षा को स्थगित की जाती है तो फिर से आपको नई नोटिस और नया एडमिट कार्ड भी मिल जाएगा। धन्यवाद, जोहार। जुड़े रहने के लिए आप सभी को लाइक कर दें और सब्सक्राइब कर लें अगर नए हैं चैनल में, और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। यह इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, सभी को जानना आवश्यक भी है।